नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 18 जून सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, कृष्ण पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की अमावस्या है और आज का वार है रविवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो मृगशिरा नक्षत्र शाम छह बज के छह मिनट तक रहेगा, आगे आद्रा नक्षत्र है। योग गंड है और योग की दृष्टि से आज का दिन बिल्कुल भी शुभ नहीं है। तो कोई बहुत इंपॉर्टेंट काम था, कोई बिजनेस डील थी, कोई रिश्ते की बात करने वाले थे, तो आज का दिन उसके लिए अच्छा नहीं है, टाल दीजिएगा। करण नाग है सुबह दस बजकर आठ मिनट तक, आगे किनस्तुगना करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के तेईस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के इक्कीस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद साढ़े चार बजे से शाम छह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए और लंबी यात्रा पे बिल्कुल नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के चौवन मिनट से दोपहर बारह बज के पचास मिनट के बीच है और दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त रहेंगे। इन्हें ध्यान से समझ लीजिएगा क्योंकि इनको तो टालना ही है। यह है शाम पांच बज के उनतीस मिनट और शाम छह बज के पच्चीस मिनट पे। आज का दिशाशूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो आप यही करेंगे कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टाल दें। जाना जरूरी है, यात्रा अनिवार्य है, तो करना यह है कि पश्चिम की ओर मुख करके खड़े हो जाइए, थोड़ा सा घी दलिया या पान खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए, भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान कीजिए और फिर इस दिशा में यात्रा कीजिए, तो यात्रा मंगल में शुभ और सुरक्षित हो जाएगी, कार्य सिद्ध होगा। आज का शुभ समय यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के तीस मिनट से दोपहर सवा बारह, फिर दोपहर दो बज के दस मिनट से तीन बज के पचास मिनट तक और फिर शाम को सात बज के तीस मिनट से रात्रि नौ बज के तीस मिनट तक। जो भी कोई अच्छे एफर्ट्स करने हैं वो इन समय में कीजिएगा क्योंकि बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ये शुभ और योगकारक समय है। आज की चंद्र राशि दर्शकों मिथुन है, यानी चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को व्यापारिक क्षेत्र में मिलेगा बड़ा सपोर्ट और वृष राशि वाले आप अपनी सूझबूझ के लिए आज पहचाने जाएंगे और मिथुन राशि वाले आज बहुत ही भ्रमित रहेंगे, डबल माइंडेड रहेंगे। कर्क राशि वाले ध्यान रखें कि आज कोई बड़ा निवेश आपको नुकसान दे सकता है। सिंह राशि वालों को किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह जीवन में आगे बढ़ाएगी और कन्या राशि वालों को करियर में मिलेगी एक नई मजबूती। तुला राशि वाले भाग्य द्वारा पाएंगे आज नए ऑप्शंस, जीवन को मिलेगी नई दिशाएं। वृश्चिक राशि वाले स्वास्थ्य का ध्यान रखें, आज त्वचा संबंधित और श्वास संबंधित यानी ब्रीदिंग प्रॉब्लम भी हो सकती है, ऐसी समस्याएं आ सकती है। धनु राशि वाले अपने पार्टनरशिप के व्यापार को देंगे आज और भी ज्यादा मजबूती और मकर राशि वाले ध्यान रखें कि व्यापारिक मामलों में आज कोई धोखा ना मिल जाए आपको। कुंभ राशि वाले छात्र छात्राओं के लिए है योग कारक दिन और मीन राशि वाले आज अपमानजनक स्थिति से रहेंगे परेशान, तो धैर्य बनाए रखें।
अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, एक बहुत ही सुंदर श्लोक शास्त्रों में आता है जिससे ये समझ आता है कि कैसे हम अपने ग्रहों को ठीक कर सकते हैं, कैसे हम अपने भाग्य को सुधार सकते हैं। जो श्लोक है वो इस प्रकार है कि उपवासेर गर्वा दाने तर्पणश्च मनीषिणाम ग्रह नक्षत्र जा दोषा प्रशाम्यन्ति देहिनाम नक्षत्राणि ग्रहाश्चैव देवता पित्रो द्विज पूजिता प्रतिपूजन्ते निर्धन्यपमानितः। इसका अर्थ ये है कि व्रत और उपवास करने से, गौवों के दान से, यानी गौ माता के दान से, ऋषियों के लिए तर्पण करने से या विद्वान ब्राह्मणों को संतुष्ट करने से ग्रह नक्षत्रों से उत्पन्न होने वाले दोष है वो शांत हो जाते हैं। जो व्यक्ति ग्रह नक्षत्र, देवता, पितृ और ब्राह्मणों की पूजा सेवा करते हैं, संसार में उन्हीं की पूजा होती है और जो इनका अपमान करते हैं वो अनिष्ट फल प्राप्त करते हैं। ये हमारे पुराणों में, हमारे शास्त्रों में आती है और ये वो प्रमाण है कि ग्रह नक्षत्रों को कैसे ठीक किया जाता है। तो ये था आज की ज्ञान चर्चा का सार। अब करते हैं बात उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप अड़चनों को, असफलता को जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस से और स्पीड से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आज आप सभी लोग गौशाला जाएं, वहां गुड़ और दलिया खिला के आएं गौ माता को। अपनी अपनी क्षमता के अनुसार जितने हो सके उतना कर दीजिए और अपने पुराने पहने हुए वस्त्र किसी निर्धन वृद्ध व्यक्ति को दे दीजिए। साथ ही शाम बाद में श्री कृष्ण जी के मंदिर जाइए, वहां चंदन की धूप और सफेद मिठाई अर्पित करके गोपाल सहस्त्र नाम का पाठ कीजिए और फिर देखिए जीवन में कैसे चमत्कार होता है, आने वाला वर्ष कैसे बहुत ही सुंदर बीतता है आपका। ऐसे ही दर्शकों, कभी-कभी यूं होता है कि सब तरफ से परेशानियां बढ़ती जाती है, जीवन में कष्ट समाप्त होने का नाम नहीं लेते। ऐसे में आप देखते हैं कि शारीरिक मानसिक कष्ट के साथ साथ नौकरी में समस्या, आर्थिक परेशानियां, हर तरफ से अपमानजनक स्थिति आने लगती है। ऐसी स्थिति से जो लोग गुजर रहे हैं उनके लिए बहुत ही एक सटीक उपाय है। करना सिर्फ ये है कि पहले कुछ आप सामग्री खरीद लें, जैसे कि काले धतूरे की जड़, ओंगा की जड़, श्वेतार्क की जड़ यानी सफेद आंकड़े की जड़, वट वृक्ष की जड़, पीपल वृक्ष की जड़, गूलर की जड़, आम के पत्ते, गेहूं, चावल, चना, साबुत मूंग, काले तिल, शहद, दूध, दही और गौघृत यानी कि देसी गौ माता का घी। ये सब अपनी सुविधा के अनुसार थोड़ा-थोड़ा आप ले लीजिए। इस सारी सामग्री को एक मटके में रखिए और धूप, दीप, पुष्प इन सबसे इसका पूजन करें और फिर इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र की 11 माला का आप जाप करें। मंत्र ध्यान से समझिएगा, मंत्र इस प्रकार है: ओम नमो भास्कराय अस्माकम सर्व ग्रहाणाम पीड़ा नाशम कुरु कुरु स्वाहा। मंत्र फिर से समझिए, ओम नमो भास्कराय अस्माकम सर्व ग्रहाणाम पीड़ा नाशम कुरु कुरु स्वाहा।
ग्यारह इसकी माला करनी है आपको। जाप के उपरांत ये जो मटकी थी इसको किसी पीपल के वृक्ष की जड़ के पास जमीन में थोड़ा गहरा खोद कर, यानी कम से कम हाथ दो हाथ गहरा खड्डा हो, उसमें आप इसको गाड़ कर आएं और हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि ग्रह गोचर जनित सभी समस्याओं का अंत हो और जीवन में सुख शांति आ जाए। इस प्रकार से प्रणाम करें और फिर आप वापस पीछे मुड़ जाएं। और जब चलें तो आपको वापस पीछे मुड़ के नहीं देखना है, जहां पे आपने वो क्रिया की है उसको देखना नहीं है, सीधे घर पहुंचना है। और घर पहुंचकर स्नान कीजिए, अपने अपने इष्ट देवता का पूजन कीजिए। तो आज से ही आपके कष्ट कम होने लगेंगे, जीवन में सुख शांति का अनुभव होने लगेगा, समस्याएं दूर होंगी, नए नए रास्ते खुलेंगे सफल होने के। ऐसे अगर आपके प्रेम संबंधों में खटास आ रही है तो एक छोटा सा उपाय इस स्थिति को पूरी तरीके से बदल सकता है। करना सिर्फ ये है कि शाम सात बज के अड़तीस मिनट से आठ बज के तैंतीस मिनट के बीच में भगवान श्री कृष्ण को 108 मोरपंख अर्पित करने हैं। प्रत्येक मोरपंख के साथ इस विशेष मंत्र का जाप करना है। मंत्र इस प्रकार है: कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। प्रत्येक पंख के साथ आपको इस मंत्र का जाप करना है। इस प्रकार से 108 मोरपंख अर्पित होंगे। भगवान श्री कृष्ण से हृदय से प्रार्थना करें फिर, हे प्रभु मेरी समस्या से मुझे बाहर निकालिए और इस समस्या का अंत करें, समाधान करें। निश्चित रूप से आपकी परेशानी दूर होगी, जो खटास आ रही थी वो दूर होगी, आपस में प्रेम और सम्मान बढ़ेगा। ऐसे ही बहुत दिनों से अगर आप समस्याओं में फंसे हैं, काम नहीं बन रहे हैं, तो फिर सुबह आज नौ बज के चौवालीस मिनट से दस बज के अट्ठारह मिनट के बीच में 21 त्रिदल बिल्व पत्र ले लीजिए और उन पे सफेद चंदन से ह्रीम ह्रीम बीज लिखिए और भगवान शिव जी पे इन्हें अर्पित कर दीजिए। और एक लाल चंदन की माला माता पार्वती को अर्पित कर दीजिए। निश्चित रूप से आपकी सारी परेशानियां समाप्त होंगी, सफलता के नए मार्ग खुलने लगेंगे। जिस मनोकामना या कार्य के लिए आप ये कर रहे हैं वो भी पूरी होगी। ऐसे ही जिनको राहु की पीड़ा चल रही है या मानसिक रूप से बीमार चल रहे हैं, सिरदर्द बना रहता है, अवसाद, टेंशन, डिप्रेशन है, वो लोग दोपहर 12 से 1:30 बजे के बीच में भगवती दुर्गा के मंदिर जाएं और दो लाल चुनरी में सजल नारियल, गुड़हल या रक्त कनेर के पुष्प, असली कपूर लेकर जाएं। वहां बैठकर भगवती दुर्गा के 32 नामों का 32 बार जाप करें। नारियलों को चुनरी के समेत माता के चरणों में रखें, पुष्प अर्पित कर दें, कपूर जलाकर आरती करें और माता को दंडवत प्रणाम करें। ये छोटा सा काम है, लेकिन राहु जनित पीड़ाओं से आपको निश्चित रूप से मुक्ति मिलेगी और भगवती दुर्गा का अमोघ आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशेष उपाय जो आपकी बहुत बड़ी-बड़ी समस्याओं का अंत करके आपको सफलता की ओर अग्रसर कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है राम रतन जी की सीकर से। 6 जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी का इनका जन्म है, ग्यारह बज के नौ मिनट रात्रि में सीकर। प्रश्न है, परेशानियां बहुत है, कोई भी काम सरलता से नहीं बनता है।
देखिए रामरतन जी, सरलता से तो किसी का भी कोई भी काम नहीं बनता है, फिर भी आपकी जन्म पत्रिका का आकलन करें तो बारहवें भाव में शनि और राहु का प्रेत दोष है और चंद्रमा भी आपका केमद्रुम योग से पीड़ित है, यानी कि आप वहम से बहुत ज़्यादा ग्रस्त रहते हैं, डाउट्स भी रहते हैं, बहुत सारी आपको वहम होती रहती है, आप भ्रमित जीवन जीते हैं। तो जल्दी से जल्दी इस केमद्रुम योग की शांति का पूजन करवाएं। शनि राहु प्रेत दोष की शांति हो तो आपका जीवन पुनः पटरी पर लौट आएगा। आपका अच्छा समय दिसंबर 2024 से शुरू हो रहा है। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है निक्की वर्मा जी की, अहमदाबाद से। 14 जुलाई सन 2003 का इनका जन्म है, शाम छह बज के चार मिनट, अहमदाबाद। प्रश्न किया है, विवाह कब होगा, वैवाहिक जीवन कैसा है? देखिए निक्की जी, सप्तम यानी विवाह भाव में तीन ग्रह हैं जिनमें सूर्य और शनि भी स्थित हैं। तो ये तो स्पष्ट रूप से है कि विवाह में अड़चन आएगी, विलंब होगा और विवाह के बाद में समस्याएं भी हैं। तो ऐसे में आप कुंडली मिलाकर ही विवाह करें और विवाह से पहले अपना घट विवाह अवश्य करवाएं। आपके जो विवाह का योग है वो जनवरी सन 2027 से अप्रैल 2029 के बीच में है। विवाह से पहले शनि की शांति भी अवश्य करवाइए ताकि कोई समस्या आपके जीवन में ना आए। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि सटीक समय पर करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा की हमने, जो सत्संग किया और ये समझा कि कैसे ग्रह गोचर को ठीक किया जा सकता है, कौन से ऐसे कर्म होते हैं, कौन से ऐसे पुण्य होते हैं जिनसे जीवन सुधारा जा सकता है, इसे अपने जीवन में उतारेंगे, जीवन को धीरे धीरे सुखी समृद्ध भगवत में और एक आदर्श जीवन में परिवर्तित करेंगे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरेगा और हम ऐसा क्या करें और किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं। और दोस्तों, इसके लिए हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की डिवाइन गाइडेंस लेते हैं। कौन सी गाइडेंस होगी आपकी और कौन सा होगा आपका मूलांक, यदि आपने हमारे कार्यक्रम को नया ज्वाइन किया है तो आपको उदाहरण देकर समझाना चाहूंगी कि यदि आपकी डेट ऑफ बर्थ है 17 यानी कि 17, तो 1 और 7 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 8, तो 8 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 18 जून 2023 और आज की जो तारीख है 18, उसको जब हम जोड़ते हैं यानी कि 8 और 1, तो जोड़ आता है नंबर 9। तो नंबर 9 आज की तारीख का मूलांक है जिसके की स्वामी हैं मंगल। तो बड़ी ही पावरफुल एनर्जी है मंगल की और इस समय तो मंगल और शनि की युति भी बनी हुई है।
तो आज देखिए, जानते हैं कि क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है एक से लेकर नौ मूलांक तक के जातकों पर मंगल का। लेकिन आज के एपिसोड से एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, एक सब्जेक्ट मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं, जो आने, आगे आने वाले कम से कम एक हफ्ते तक हम आपको उसके बारे में पूरी नॉलेज दे पाएंगे। दोस्तों, हमारे शरीर में अगर मैं बात करूं, जैसे आपको भौतिक शरीर नजर आ रहा है, ठीक उसी तरीके से हमारा एक सूक्ष्म शरीर भी होता है। और हमारे वेदों के अनुसार, शास्त्रों के अनुसार, योग के अनुसार, अगर हम योग प्रदीपिका की बात करते हैं, हम पतंजलि योग सूत्र की बात करते हैं, तो योग के अनुसार हमारे सूक्ष्म शरीर में मुख्य ऐसे तो कई चक्र होते हैं। चक्रों का अर्थ वास्तविकता में होता है कि एनर्जी सेंटर्स। और आपको आज से मैं हर एक चक्र के बारे में पूरी पूरी जानकारी आपको देने वाली हूं। तो आज चूंकि पहला दिन है और हमारा पहला चक्र जिसकी हम बात कर रहे हैं वो है मूलाधार चक्र या रूट चक्र भी उसे कहा जाता है। मूलाधार चक्र बिल्कुल हमारे स्पाइन के बिल्कुल नीचे मौजूद होता है, जो हमारी कुंडलिनी शक्ति होती है उसके ठीक ऊपर मौजूद होता है। और जो मूलाधार चक्र है इसे सबसे ज्यादा स्लो चक्रा भी कहा गया है। ये बहुत धीमी गति से जो है गति करता है अपनी। और यही वो चक्र है जो कहीं ना कहीं हमें एक मनुष्य को, कहते हैं ना, एक भौतिक दुनिया और एक आध्यात्मिक दुनिया के बीच में जो एक गैप है ना, जो हमारी चेतना और इस दुनिया में जो एक गैप है ना, वो गैप इसी चक्र से स्टार्ट होता है। ये जो चक्र है ये इतना धीमा है कि इसके जो अधिष्ठात्र स्वामी बताए गए हैं, देव बताए गए हैं, और वो भगवान श्री गणेश को बताया गया है। और ये चक्र जो है पूरी तरह से किन चीजों को रिप्रेजेंट करता है? हमारे पैरों को रिप्रेजेंट करता है, हमारे पैरों की उंगलियों को रिप्रेजेंट करता है, हमारे बैक को, लोअर बैक को रिप्रेजेंट करता है। ऐसे में अगर किसी भी व्यक्ति को पैरों की समस्या रहती है, लोअर बैक से रिलेटेड समस्या रहती है, तो कब होता है ये? जब मूलाधार चक्र पूरी तरह से ब्लॉक होता है। और जब मूलाधार चक्र ब्लॉक होता है तो व्यक्ति जो है वो पूरी तरह से भौतिक दुनिया में रमा होता है, पूरी तरह से भौतिक दुनिया में आसक्त रहता है। और जो मैं आपको बात बता रही हूं ना, ये बड़े ही अचंभे वाली बात है, लेकिन इस पूरी दुनिया में कहा जाता है कि 100% में से पिचानवे प्रतिशत, नाइन्टी फाइव परसेंट लोग जो कि अगर योगी हैं या आध्यात्मिक क्षेत्र के हैं तो बात अलग है, अन्यथा 95% जो लोग होते हैं वो इसी चक्र के द्वारा इस दुनिया से जाते हैं। आपने अगर गौर किया हो तो कहा जाता है कि लोगों के प्राण जहां से निकलते हैं उसी प्रकार से उनकी गति होती है। आगे की यात्रा, आगे की आत्मा की यात्रा कौन सी होगी, कहाँ जन्म लेंगे, कैसे लेंगे, वो सब उस गति के ऊपर निर्भर करता है। तो मोस्टली लोगों के जो प्राण हैं वो इसी चक्र से होके गुजरते हैं। तो अगर किसी व्यक्ति को नीचे पैरों से रिलेटेड, लोअर बैक से रिलेटेड परेशानी है, तो वो सारी परेशानियां इसी चक्र के माध्यम से होती हैं। ये पहला चक्र है, लाल रंग का चक्र होता है।
इस चक्र का, अगर आपको इस चक्र को जागृत करना है तो इसका जो बीज मंत्र होता है वो होता है लम। लम के उच्चारण से इस चक्र को जागृत किया जा सकता है। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए हम आज के कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं 18 जून 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमसे बता रही हैं, अनडाइंग लव का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आपके आसपास की परिस्थिति कितनी ही विपरीत क्यों ना हो, आपके विरोधी आपके बारे में आपको गलत ठहराने का प्रयास क्यों नहीं कर रहे हो, लेकिन चूंकि आप समझदार हैं और आपको कहा जा रहा है कि आपको ऐसे लोगों को आज माफ़ करना है। कहा जाता है ना, क्षमा बड़न को चाहिए छोटन को उत्पात, तो आप वो थोड़ा आज आपको बड़प्पन दिखाना है और आपको लोगों को माफ़ करना है। लव कंपैशन में ही आज आपको रहना है और छोटी छोटी चीज़ों को अवॉइड करना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं आज 18 जून 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, इजी डज it का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि बहुत सारी चीजें हैं जो आप करना चाहते हैं, ये परमात्मा समझ रहे हैं, लेकिन आपको आज कहा जा रहा है हड़बड़ी बिल्कुल मत कीजिएगा, सोच समझ के डिसीजन लीजिएगा। विशेष तौर पर धन संबंधी मामलों में हड़बड़ाना नहीं है, हड़बड़ाने से काम खराब हो सकता है, बल्कि थोड़ा रिलैक्स रहें, शांत रहें, गहरी सांस लें, अपने आप को रिलैक्स करके ही कोई डिसीजन लें, चाहे वो आपके कार्यक्षेत्र की बात हो या पारिवारिक किसी डिसीजन को लेने की बात हो। आज के दिन जितना हो सके हर काम को बड़े ही आराम से और फूक फूक कर करें। ऐसे कहा जाता है ना कि दूध का जला छाछ को फूक फूक के पीता है, तो वही स्थिति आज आपके साथ है कि कोई भी ऐसा निर्णय ना लें, कुछ भी ऐसा ना करें जिससे परेशानी आए, बल्कि बहुत संभल कर आज आपको चलने की आवश्यकता है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 18 जून 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए कहा जा रहा है गोल्डन अपॉर्चुनिटी का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि जो समय है आपका बहुत अच्छा चल रहा है और कहीं ना कहीं आज आपको अपने करियर में आपको आगे ग्रो के ग्रोथ के लिए किसी नए कंपनी से जॉब ऑफर आ सकता है, आपको पदोन्नति मिल सकती है। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आपको एक्स्ट्रा इनकम हो उसके लिए भी आज जो है कुछ ना कुछ प्रकृति आपके लिए कर सकती हैं और आपको ऐसी अपॉर्चुनिटीज प्राप्त होगी जो वास्तविकता में आप करना चाहते हैं। आपका जो सोल पर्पज है आज कहीं ना कहीं आपको उसके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी प्राप्त होगी, उसे जरूर ग्रैब करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 18 जून 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि ये जो समय आपका चल रहा है, विशेष तौर पर आज का जो दिन है वो आपके बदलाव का है। आपके शरीर में, आपके सोच विचार में, आपके भावनात्मक रूप से, आपके आसपास सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से एक बड़ा परिवर्तन आपकी लाइफ में आ रहा है और कहीं ना कहीं आज के दिन अगर आप कोई बड़ा डिसीजन लेते हैं, अति महत्वाकांक्षा होकर बेचैन होते हैं, अगर आप ऐसा कोई भी निर्णय लेते हैं तो आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो कुल मिला के आज का दिन बहुत शांत रहने वाला है। जो भी परिवर्तन आपके जीवन में हो रहा है उसे एज it is स्वीकार करने वाला है। मैं मानती हूँ कि कभी-कभी ये परिवर्तन जो है वो बहुत ज़्यादा पीड़ादायक भी होता है, क्योंकि हो सकता है जो परिवर्तन है ये किसी ऐसे लव्ड वन से आ रहा हो जो कि आप जिसको बहुत प्रेम करते हो, आपकी जिससे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस हो, तो आपको कहा जा रहा है कि जो भी हो रहा है उसे एज it is स्वीकार करें और आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें हमारी माँ भगवती क्या गाइड कर रही हैं आज 18 जून 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमें कहा जा रहा है, गाइडिंग चिल्ड्रन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि संतान पक्ष से एक बहुत शुभ समाचार आपको आज मिल सकता है। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि हो सकता है कि आज के दिन आपके कुछ जूनियर्स या फिर आपके परिवार में बच्चे, जिसे आप बहुत बच्चा समझते हो, मैच्योर समझते हो, वो आपको बहुत अच्छी सलाह दे दे, आपकी लाइफ के लिए आपको वो सिखा दे जो कि बड़े बड़े नहीं सिखा पाते हैं। लेकिन ऐसे मोमेंट पर अपने ईगो को एक तरफ रखिएगा, परमात्मा को और बच्चों का धन्यवाद दीजिएगा, आपके जूनियर का धन्यवाद दीजिएगा, क्योंकि आज के दिन आपको जो सपोर्ट करने वाले हैं वो बच्चे या आपके जूनियर्स ही आपको सपोर्ट करेंगे और आपको इस चीज़ को पूरी तरह से ना एक्सेप्ट करना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए माँ भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं 18 जून 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमें कहा जा रहा है मेडिसिन वुमेन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको हीलिंग की आवश्यकता है। अब ये जो हीलिंग जो है ये कहीं ना कहीं इससे तात्पर्य है कि आपका जो है अटका हुआ जो धन है वो आपका जो है निकल सकता है, रिलीज हो सकता है, आपको ब्रह्मांड से हीलिंग प्राप्त होगी, स्वास्थ्य लाभ होगा। कुल मिला के आप बेहतरी की तरफ आज से आप बढ़ रहे हैं। अगर पिछले कुछ दिनों में बहुत ज़्यादा आपने डाउनफॉल देखा है, बहुत ज़्यादा बुरा समय देखा है या बहुत ज़्यादा आपने परेशानी देखी है, तो आज से जो है वो आपके जीवन में एक परिवर्तन आना शुरू हो गया है। तो एक बहुत ही अच्छा साइन है आज आपके लिए, इसका सदुपयोग करें। तो आज के दिन आपको क्या करना है, आज के दिन पेशेंस रखना है और ये जो हीलिंग आपको प्राप्त हो रही है इसे रिसीव करना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 18 जून 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है, अनडाइंग लव का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आप जो है किसी भी तरह की विपरीत परिस्थिति आपके आसपास क्यों ना हो, हो सकता है कि कोई व्यक्ति आपके साथ आज एक अच्छा व्यवहार ना करे, लेकिन आपको कहा जा रहा है कि आज आज आपको बहुत मैच्योर बिहेव करना है। आज आपके भीतर, आपके मन के अंदर, आपके प्रेम और करुणा की भावना से ही आपको सबके साथ ट्रीट करना है। कोशिश कीजिए समझने की, क्योंकि आज डिवाइन को पता है कि आप बहुत समझदार हैं और काफ़ी आपने विपरीत परिस्थितियों का सामना अपनी ज़िंदगी में किया है। तो परमात्मा आज आपको ये कह रहे हैं कि दूसरे की भी परिस्थिति को आज आपको समझना ज़रूरी है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए माँ भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं 18 जून 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमसे कहा जा रहा है फर्टिलिटी का कार्ड है, आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे कार्य आपका बहुत अच्छा होगा। विशेष तौर पर अगर मैं बात करूं, आप अगर प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो बिल्कुल आज के दिन आप ये कार्य कर सकते हैं, बहुत अच्छा है प्रॉपर्टी के लिए। अर्थ एलिमेंट जितने लोग हैं उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। विशेष तौर पर वो लोग जिनका कि एनवायरनमेंट का काम है, जिनका कि खेतीबाड़ी का काम है, जिनका कि प्लांट से रिलेटेड, भूमि से रिलेटेड काम है, जिनका अनाज से रिलेटेड काम है, तो आज का दिन आपका बहुत अच्छा गुजरने वाला है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 18 जून 2023 के लिए। और मूलांक नौ आज की तारीख का जोड़ भी है नंबर नौ, और मूलांक नौ की हम बात कर रहे हैं। एक्सपेक्ट ए मिरेकल। आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन आपका बहुत अच्छा है, आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, बहुत हाई और बहुत पावरफुल एनर्जीज हैं, और आज के दिन आपको बहुत कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। अगर आप एनजीओ में काम करते हैं या आप लोगों के कल्याण वर्ष काम करते हैं, आप किसी भी प्रकार की नॉलेज को प्राप्त करने के लिए काम कर रहे हैं, तो जो भी कुछ आप कर रहे हैं, आप चाहे एक स्टूडेंट ही क्यों ना हो, आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। आपको कुछ एक ऐसा प्राप्त होगा जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की थी। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, आप लोग हमेशा स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मैं मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
News18 Network.